नमस्ते, आपका बहुत बहुत स्वागत बा Kaushlendra Classes में। हम लोगों का एक इनिशिएटिव चल रहा है मैथ्स 24 इंटू सेवन का, जिसमें हम लोगों ने एक प्लान बनाया है कि अब सीबीएसई बोर्ड का बच्चा, आईसीएसई बोर्ड का बच्चा, यूपी बोर्ड का बच्चा, जो जनरल मैथ पढ़ रहा है वो सब बच्चा, हर कोई मैथ पढ़ेगा। तो इसके लिए हम लोगों ने एक चलाया है 45 डेज का प्रोग्राम, जिसमें हम 45 डेज में 45 चैप्टर्स को कवर कर रहे हैं। मतलब अगर आपको मैथ पढ़ना है, अगर आपको मैथ पढ़ना है तो वो सारे चैप्टर्स आपको पढ़ने पड़ेंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो सीबीएसई class 10th का trigonometry से है, क्योंकि trigonometry की जन्म कुंडली आज ही खुलेगी, आज ही हम बंद कर देंगे बाबू, क्योंकि trigonometry जो हवा हवाई लगता है ना सर, वो है नहीं, बस आप देखते जाइए। देखो trigonometry में जो पढ़ना है ना बाबू, वो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज है। इसमें क्या होता है कि जैसे एक ट्रायंगल है, उसमें साइड्स दी गई होती है, उसी का कुछ रिश्ता उस्ता कहलाता है। आइए बिना टाइम वेस्ट के, वैसे चार पार्ट तो आपको पढ़ना है, एक जगह एंगल पुट करना, वैल्यू वैल्यू थीटा की, साइन 90 माइनस थीटा वाला पढ़ना, और कुछ आप जानते होंगे न्यूमेरिकल्स लगाने पड़ते हैं जिसमें प्रूविंग होता है, ठीक है ना। चलो आ, आ जाइए हमारा, ये देखिए, बहुत ध्यान से देखना बाबू। अब जरा इसमें हम एक बात आपसे बोलें कि आप ट्रायंगल के बारे में तो जानते ही होंगे बाबू, जो ट्रायंगल के बारे में जानता है ना वो बढ़िया से इस क्वेश्चन को लगा लेगा। बहुत ध्यान से देखिए, मैंने बनाया एक ट्रायंगल, इस ट्रायंगल में एक होगा 90 डिग्री, यहां होगा ए, यहां होगा बी, यहां होगा सी, ठीक है। अब जब हम बोलेंगे साइन ए तो बाबू यहां से देखना होगा, जब मैं बोलूंगा साइन सी तो उधर से देखना होगा। इसमें फर्क क्या है देखने में, देखो अगर ए से देखोगे तो जो बी सी है ना वो परपेंडिकुलर होगा। अगर हम ए से देखेंगे, हाँ, अगर हम ए से देखेंगे तो ये पी होगा। जब ये पी हो जाएगा तो जो 90 बनाती है ना दोनों डंडिया, उसमें एक बेस हो जाएगा, हाइपो चेंज नहीं होता। अगर हम सी से देखें, अगर हम सी से देखेंगे तब बाबू जब सी से देखेंगे तब ये पी हो जाएगा, यानी ए बी पी हो जाएगा और बी सी बेस हो जाएगा। इतनी सी बात थी, तो थोड़ा सा आप समझिए। मेरा ये पहला क्वेश्चन है कि आ, मतलब कोई 15 कॉट, तो इनसे पहले जरा इनसे मिलिए कि ए बी सी एक राइट ट्रायंगल है, ए बी सी एक राइट ट्रायंगल है। ये देखना बाबू, ये जहां ये बी पे क्या बोल रहा है, 90 है। अच्छा तो ए बी सी है ना। अच्छा ए बी कितना है, 24 है। अच्छा बी सी कितना है, 7 है। ए सी निकालना पड़ेगा बाबू, जब तक ए सी नहीं निकालोगे ना तो ए सी स्क्वायर का फॉर्मूला है, इसमें क्या लिखते हैं, 24, 24 का स्क्वायर 7 का स्क्वायर, 24 24 संयम होता है कितना, 576, और प्लस हो जाएगा उनचास। कितना हो जाएगा ये, नौ छः पंद्रह, सात चार ग्यारह, एक बारह, पाँच एक छः, ये हो जाएगा छः सौ पच्चीस। उत्तर कितना आया, पच्चीस, यानी यहां हो जाएगा पच्चीस। ये आ गया ना। अब ध्यान से सुनना, इन्होंने क्या बोला था कि जरा भैया साइन ए बता दीजिए। साइन ए बाबू देखो, आप इधर है ना देखोगे, इधर से देखोगे ना, तो जब इधर से देखोगे तो आप बताइए परपेंडिकुलर ही आया कि नहीं आया। तो बाबू साइन का जो फार्मूला होता है, साइन ए का जो फार्मूला होता है वो होता है पी अपॉन एच। अब ये साइन कहाँ से आया, trigonometry पढ़ रहे हैं तो साइन कहाँ से आया। देखो बाबू trigonometry पढ़ रहे हैं तो उसमें छह ही लोग हैं, जैसे किसी परिवार में छह सात लोगों का परिवार होता है, ऐसे trigonometry छह ही लोग हैं और वही लोग मिल करके class 11th में इतना ब्रॉड फॉर्म पे पढ़ा रहे हैं। आप ट्वेल्थ में चला जाए वहाँ भी ब्रॉड फॉर्म पे पढ़ रहे हैं, टेंथ में तो टॉप लेवल का क्वेश्चन है ही है। तो थोड़ा सा ये देखना है कि trigonometry में सिर्फ छह लोग हैं, trigonometry में सिर्फ छह लोग हैं। इन्होंने साइन की बात की तो साइन होता है पी बाई एच। अब इसको हम क्या लिखेंगे, सात बटे पच्चीस, कोई डाउट नहीं है। इन्होंने साइन सी भी पूछा, क्या पूछा बाबू, साइन सी। अच्छा देख बाबू, साइन सी से ना तो परपेंडिकुलर यही ना होगा, सी के ठीक सामने, सी के ठीक सामने ए बी है, चौबीस बटे पच्चीस। यहां मैंने पी बाई एच नहीं लिखा क्योंकि मैं ऑलरेडी साइन को मैं लिखता हूं पी बाई एच। अच्छा अब ये तो हो गया, trigonometry में कौन से छह लोग हैं जरा उनका नाम तो सुन लीजिए। एक है साइन, साइन ए, एक है कॉस ए, अच्छा दूसरा है, अरे वही तीसरा टेन ए। और बाबू साइन का उल्टा कोसेक होता है, मतलब पटीदार समझिए आप, एकदम उल्टा नेचर का। कॉस का होता है सेक, ये सेक ये है, और टेन का होता है कॉट ए। अच्छा ये उल्टा रिश्ता होता। आपसे कोई साइन ए पूछा तो आपने कहा सात बटे पच्चीस, कोई कोसेक ए पूछा तो बस बिल्कुल परेशान, इसका पटकिए इसको पच्चीस बटे सात। आप समझ गए ना। तो ये था कि trigonometry में इन छह लोगों की वजह से पूरी trigonometry आ, मतलब एकदम तहलका मचाई हुई है। बच्चे कहते हैं trigonometry समझ में नहीं आती। तो मुझे लगता है कि जब ये ट्रायंगल से बाबू, ट्रायंगल में दो साइड गिवन हो तो तीसरी आप पाइथा, पाइथा से निकालते, ये पाइथागोरस थ्योरम है, ठीक है। तो इसको जरा मैं अब क्लीन करके आपके इस क्वेश्चन का जवाब देता हूं। इन्होंने कहा 15 कॉट ए, अब जरा ध्यान से देखना बाबू, 15 कॉट ए इक्वल टू आठ है, है ना। तो एक बात बताओ भैया, कॉट ए इक्वल टू आठ बटे पंद्रह नहीं हो जाएगा? हो जाएगा ना। अच्छा इसका मतलब कॉट का मतलब क्या होता है, कॉट का मतलब होता है बाबू ये बी बाई P, B by P. इसका मतलब किसी भी ट्रायंगल में बी और पी दिया है। अब इन्होंने चूंकि ए की बात किया तो हम लोग ए यहां लिख लेते हैं, यहां बी 90 कर देते हैं और सी यहां लिख देते हैं। अब इनके हिसाब से बी 8 है और पी 15 है, तो ये 8 हो जाएगा और ये 15 हो जाएगा। फिर से एसी नहीं हम लोगों के पास, तो हम लोग क्या करेंगे, एसी निकाल लेंगे। एसी निकालने का तरीका क्या था, 8 का स्क्वायर और 15 का स्क्वायर, ये हो जाएगा 64 और 15 15 एम होता है 225। अब कितना हो जाएगा बाबू, ये 5 4 9 हो जाएगा और 6 2 8 हो जाएगा और ये हो जाएगा 2, यानी ये 17 का स्क्वायर है, 17 का, तो इसका मतलब 17 मिल गया। इन्होंने पूछा क्या था कि जरा sine A and sec A बता दीजिए। क्या बता दीजिए, sine A and sec A. बाबू देख, साइन ए, जब हम लोग साइन ए की बात करेंगे तो क्या पी अपॉन एच फार्मूला नहीं है? अब ए से देखिए पी कितना बाबू 15 है, एच कितना है 17 है, तो इसको हम लोग क्या लिख देंगे, 15 बटे सत्रह। अच्छा, इन्होंने ये भी पूछा सेक ए, देख बाबू कॉस का उल्टा था सेक, कॉस का उल्टा था, तो हम लोग सेक लिख लेते हैं। सेक ए का मतलब होता है H upon B, H upon B. अब बाबू सुन, एच कितना है 17 है, बी कितना है 8 है, तो ये क्या हो जाएगा 17 बटे आठ। ये कहानी खत्म हो गई है ना। अब बहुत बिना टाइम वेस्ट किए हुए हम जा रहे हैं अगली स्लाइड पे हमारी, जो हमारा क्वेश्चन है थीटा वाला, इसमें एंगल की वैल्यू रखते हैं। बाबू सुनो, पहला पोर्शन जो था उसमें हम लोग कोई ट्रायंगल दिया रहता है, उसके बाद उसमें हम लोग उसकी वैल्यू वैल्यू रखवा देते हैं, है ना। दो तीन साइड होता है, एक भाग गया तो दो से हम उसको निकाल लेते हैं। जो दूसरा पोर्शन है इसमें थीटा उटा से कोई आ, वो है, तो इसको समझने से पहले आप थीटा के बारे में तो समझो। आइए हम ये कह रहे हैं आप सिर्फ साइन कॉस और टेन का याद करिएगा। अच्छा याद भी नहीं करना बाबू, ये देखो जीरो डिग्री, तीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री, साठ डिग्री और नब्बे। तो मैं फिर से कहूंगा आप पूरा याद करने के चक्कर में परेशान हो जाओगे, सिर्फ तीन याद करिएगा। साइन थर्टी का one by two, one by root two और रूट थ्री बाई टू, है ना। और इसका पटक दीजिए, इसी को पटक दीजिए, यहां आ जाएगा रूट थ्री बाई टू, यहां आ जाएगा वन बाई रूट टू और यहां चला जाएगा वन बाई टू। और आपको पता ना टेन को हम लोग जब बोलते हैं बाबू तो टेन का मतलब होता है साइन बाई कॉस। इसी को अगर अपॉन अपॉन में कर लोगे ऐसे ऐसे ऐसे, तो देखो दो दो कट जाएगा, वन अपॉन रूट थ्री आ जाएगा और ये वन आ जाएगा और ये रूट थ्री आ जाएगा। तो लगभग तीनों वैल्यू तैयार है। आइए हम दनादन पुट करते हैं। इन्होंने पहला पूछा, पहला क्वेश्चन कि बाबू 14 साइन 30 डिग्री plus six cos sixty degree minus पाँच टेन पैंतालीस डिग्री। कुछ करना है बेटा, कुछ करना नहीं है। आप ध्यान से देखना, चौदह तो वैसे रहने दीजिए, साइन तीस की वैल्यू कहाँ है, ये देखिए एक बटे दो, यहाँ लिखिए एक बटे दो, प्लस लगाइए सिक्स, कॉस सिक्सटी की वैल्यू कहाँ पे है वन बाई टू, ये भी वन बाई टू। अच्छा पाँच, टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू क्या है बाबू, वन है। अब आप देखिए कितना इजी है ये, दो सते चौदह यानी सात आ जाएगा, दो तिया छः मतलब यहाँ सात प्लस तीन आ गया, पाँच कन्यम पाँच, यहाँ आ गया दस, यहाँ आ गया पाँच, यहाँ आ गया पाँच। यहाँ एक बात मैं और बोलूँगा, जैसे कभी-कभी हम लोग जब वैल्यू पुट करते हैं ना, तो रूट रूट में आप जैसे हाई रूट वाले हैं, तो जब डिनोमिनेटर कभी रूट आ जाए तो कक्षा नौ में पढ़ाया जाता कि how to rationalise the given denominator, ठीक है, तो वो रेशनलाइज कर लीजिएगा। एक मैं एग्जाम्पल ऐसे दे देता हूँ कि मान लीजिए हम सॉल्व करते करते हमारे पास आ गया टू अपॉन रूट थ्री, यही आंसर आ गया, तो तुरंत इसको बिना देरी किए रूट थ्री से रूट थ्री से मल्टीप्लाई करिएगा, आपके पास आ जाएगा टू रूट थ्री, नीचे हो जाएगा थ्री। ये ऐसे, मतलब कभी भी रूट अगर नीचे आता है तो उसको आपको फर्दर सॉल्व करना पड़ेगा। तो ये तो बात समझ में आ गई। अच्छा अब जरा ध्यान से बाबू, ध्यान से, अगर हम बोलें कि ये, आ, ये इससे तो अच्छा है मैं इसको क्लीन कर देता हूँ, वैल्यू तो आपको पता ही है। आइए इनसे मिल लीजिए, इन्होंने बोला था कि कॉस एक्स की वैल्यू बता दीजिए, अगर अपने पास कॉस 60 डिग्री है, कॉस 30 डिग्री है, प्लस साइन 60 डिग्री है और साइन 30 डिग्री है। Cos A cos B plus sine A sine B. अरे इलेवेंथ में जाओगे तो ये sine A plus B cos A plus B tan A plus B cot A plus B, उनमें ये सब में मिलेंगे। तो चलो ठीक है, कॉस सिक्सटिया की वैल्यू क्या थी बाबू, वन बाई टू। कॉस थर्टी की वैल्यू क्या थी, root three by two. Sine sixty की वैल्यू क्या थी, root three by two. Sine thirty की वैल्यू क्या थी, वन बाई टू। ध्यान से देखना बबुआ, ये कितना हो गया, रूट थ्री बाई फोर, यहाँ कितना हो गया, रूट थ्री बाई फोर। अच्छा अब यहाँ क्या हो गया, देखो जब डिनोमिनेटर सेम है तो आप जोड़ लीजिए two root three upon four. अच्छा ये कट गया, ये देखिए टू आ गया। अब अपने पास रूट थ्री बाई टू है। अब इन्होंने क्या बोला था कि कॉस एक्स की वैल्यू, मतलब यहाँ एक्स कोई थीटा है बाबू, एक्स कोई थीटा है, मैं सही बता दूं ये पता तो चल गया होगा, ये कॉस तीस की वैल्यू है। अच्छा ये कॉस तीस की वैल्यू, अब बिना कोई टेंशन लिए बोल दीजिए कि कॉस एक्स इक्वल टू का रूट थ्री बाई टू है, तो इसका मतलब सर कॉस के टर्म में अगर हम लोग चाहें तो इसको कॉस 30 लिख सकते हैं। म्याऊं कराइए, एक्स की वैल्यू थीटा लीजिए, 30 डिग्री। आपने देखा एंगल भी खत्म हो गया। अब बताइए इसके बाद अपने पास आता है कौन सा, पता आपको? ये, हाँ, अरे इसमें बड़ा मजा आता है। पूछे का है, जैसे मान लीजिए कि आपने साइड्स पढ़ा, आपने एंगल्स पढ़ा, लेकिन ऐसे बहुत से एंगल आ जाएंगे बाबू ना जिसकी वैल्यू तो आप रख नहीं सकते, तो उनका कोई तो प्लान बनाना पड़ेगा। अब इनका क्या इलाज है, देखो कुछ इलाज है। जैसे मान लीजिए कुछ फॉर्मूले हैं, वो फॉर्मूला ये है, ऐसे लिखा होता है sine 90 minus theta equal to cos theta, बाबू ऐसे लिखा होता है। अच्छा, अब कॉस 90 माइनस थीटा ये लिखा होता है साइन थीटा। अच्छा एक और पढ़ लेते हैं, tan 90 minus theta equal to cot theta. तो इसी का उल्टा आप कर लीजिएगा, तीन आपको और मिल जाएगा, ठीक है। अब बिना परेशान किए हम आते हैं अपने क्वेश्चन पे। जरा पहला वाला देखिए, इन्होंने क्या बोला, पहला बोला कि साइन 28, क्या बोला बाबू, साइन 28 अपॉन कॉस 62। बेटा हुआ देखो हम लोग साइन को क्या लिख सकते हैं, ध्यान से सुनिएगा। साइन 28 का मतलब मैं ये लिख सकता हूं कॉस 90 माइनस 28। आप यहां देखिए, इनसे मिलिए, कॉस 90 माइनस थीटा को क्या लिखते हैं, साइन थीटा। तो जब कॉस 90 माइनस 28 को क्या लिखेंगे, साइन 28। और अपने पास कॉस 62 तो था ही, ऊपर सब्ट्रैक्ट करोगे तो कॉस 62 आ जाएगा और यहां कॉस 62 आपके पास था ही, उत्तर हो गया एक। देखा आपने, वो पहला वाला खत्म। अब जरा ध्यान से देखिए, मैं आ रहा हूं दूसरे क्वेश्चन पे। इनसे इन्होंने बोला था tan 48 tan 23। बाबू देखो tan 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 tan, तो थोड़ा सा रिश्ता आपको ये देखना है किसको चेंज करें। किसी दो का मान अगर 90 आता है उन्हीं को पकड़ लीजिए, क्योंकि अगर कहीं चोरी होती है तो जब कोई समझ में नहीं आता तो <laughs> पुलिस वाले वो मेन हीरो को पकड़ते हैं, कहते चल तुम ही बताओगे बेटा कौन चोरी किया, क्योंकि तुम इलाके के तुम हो नंबर वन के डकैत, तो इस वजह से उन्हीं को पकड़ा जाता है। तो देख बाबू 48 और 23 90 नहीं हो रहा, 48 और 42 90 हो रहा, बस करो, या तो आप टेन अड़तालीस को चेंज कर दो या टेन बयालीस को चेंज कर दो, ठीक है। देखो टेन ट्वेंटी थ्री टेन सिक्सटी सेवन, इन दोनों में किसी को चेंज कर, तो मैं ये कह रहा हूं ना, इन दोनों को लाइन से चेंज कर देते हैं, उन दोनों को छोड़ देते हैं। टेन फोर्टी फाइव को मैंने बोला था कॉट 90 माइनस फोर्टी एट, बाबू कॉट 90 माइनस फोर्टी एट टेन फोर्टी एट, टेन ट्वेंटी थ्री को क्या लिखेंगे, कॉट 90 माइनस क्या लिखेंगे, 90 माइनस सिक्सटी सेवन, ये लिखेंगे नहीं, गलत हो जाएगा, इसको काटते हैं। देखो टेन फोर्टी एट को लिखेंगे कॉट 90 माइनस फोर्टी एट है ना, क्योंकि भाई कॉट 90 माइनस थीटा टेन थीटा, यहां क्या लिखेंगे कॉट 90 माइनस ट्वेंटी थ्री। अच्छा आप जरा देखना बाबू, यहां ऐसे छोड़ देते हैं टेन फोर्टी टू और टेन सिक्सटी सेवन, मैंने कुछ नहीं किया इनका। अब इनसे पूछते हैं क्या होगा साहब, देखिए कॉट 90 माइनस फोर्टी एट का क्या होगा बाबू, कॉट 42 होगा। अच्छा कॉट 90 माइनस ट्वेंटी थ्री का क्या होगा, कॉट 67 होगा। अच्छा यहाँ टेन फोर्टी टू, टेन फोर्टी टू और यहाँ टेन सिक्सटी सेवन। अच्छा आपको पता ना, मैंने बोला था आपको कि भैया साइन का जो उल्टा होता है वो कोसेक, पटीदार एकदम आपके उल्टे नेचर का होता है, मतलब आप चलोगे डांट डांट तू चलेगा पात पात, वो आपसे कम नहीं रहेगा कभी। तो ध्यान से सुनिएगा, ये कॉट 42 का पटीदार है टेन फोर्टी टू, कॉस 67 का पटीदार है टेन सिक्सटी सेवन। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, कॉट 42 को टेन फोर्टी टू के साथ रख दे रहे हैं और कॉट 67 को टेन सिक्सटी सेवन के साथ रख दे रहे हैं। आपको पता ही कट मर जाएंगी, खत्म हो जाएंगी। ये देखिए इसका उत्तर बना गया, वही लाना था। ये तो मजा आ गया ना, ये एकदम उल्टा वाला कहानी है। इनसे मिलिए बाबू, इन्होंने क्या कहा था टेन टू ए। बाबू मैंने बोला ना टेन टू ए को हम लिख सकते हैं कॉट 90 माइनस टू ए, इसमें जरा सा कोई डाउट नहीं है। और इधर है ही है कॉट ए माइनस एट्टीन, बाबू है ना। अच्छा अब देख बाबू, हमने कॉट कॉट को म्याऊं म्याऊं करा दिया। अब अपने पास अभी भी 90 माइनस टू ए है और यहाँ है ए माइनस एटीन, है ना। अच्छा हाई देखो माइनस टू ए जब उधर जाएगा ना बाबू तो प्लस हो जाएगा, तो यहाँ 90 को ऐसे रहन दे देते हैं और उस 18 को यहाँ ले आते हैं, और यहाँ ए प्लस टू ए बराबर कितना हो जाएगा थ्री ए, और यहाँ कितना हो जाएगा 108। अच्छा ए की वैल्यू क्या होगी, तीन त्रिक्का नौ, तीन छक अट्ठारह। लो ए की वैल्यू पता चल गई आपको, पता ना ये हमारा आ, अभी सेकंड लास्ट वाला, अभी देखना कितना मजा आएगा बाबू, कितना मजा आएगा। आप जरा ध्यान से देखना, मेरा जो अगला टॉपिक है ना ये वाला है, जानते हो क्या है, प्रूविंग। सर ये लास्ट टॉपिक है, इससे ज़्यादा फिर trigonometry में पैदा नहीं होता। अच्छा इसको पढ़ने के लिए हम तजुर्बे के आधार पे कुछ बातें लिख रहे हैं, आप प्लीज़ उसको फॉलो करिएगा। कभी भी प्रूविंग आपको लगाना हो ना बाबू, कभी भी आपको प्रूविंग लगाना हो तो क्या क्या चीज़, जैसे चाय बनाने के लिए आपको बर्तन है, चाय पत्ती है, चीनी है, अदरक है, अदरक तो बहुत महंगा साला है। तो देखो प्रूविंग के लिए क्या क्या करना है आपको भैया, वैल्यू सब्स्टिट्यूट करनी आनी चाहिए। वैल्यू सब्स्टिट्यूट है ना बाबू, वैल्यू सब्स्टिट्यूट। अच्छा दूसरा क्या आना चाहिए, फॉर्मूला आना चाहिए, किसका, है trigonometry का, अभी हम एक आठी लिख देते हैं। तीसरा, आपको कॉमन लेना आना चाहिए, आपको क्या आना चाहिए, कॉमन लेना। अच्छा, चौथा क्या है, देख बाबू, आपको रिड्यूसिंग आना चाहिए, कब कहाँ क्या रिड्यूस हो रहा है वो चीज। अच्छा, पांचवा थोड़ा सा हम देखें तो Identities आना चाहिए, Identities. ये सब है ना बेटा, तो कसम से तुमको कोई नहीं रोक पाएगा। मैं अभी करके दिखाता हूँ, ध्यान से देखना। मेरा जो पहला वाला क्वेश्चन है वह है sine A upon one plus cos A. ये एक ही शॉर्ट में हम बना दे रहे हैं ताकि आपको इसको देखने के बाद ये ना लगे कि trigonometry में इससे भी ज़्यादा कुछ है। बबुआ मैं सही बता रहा हूँ, कुछ नहीं मिलेगा, इससे ज़्यादा कॉन्सेप्ट नहीं है। अच्छा, अरे प्रूवरिंग में कभी कभी दो चार ठीक मिल जाएंगे, मिल जाएंगे, लेकिन हैं वह नहीं। देख बाबू, यहाँ हम लोग साइन लिख देंगे और ये कॉमन लेने के बाद, अरे एलसीएम एलसीएम लेना तो आता ही है आपको। अच्छा, अगर नहीं आता तो आप मेरा Foundation वाला वीडियो देखिएगा। ये यहाँ जाएगा साइन स्क्वायर ये बन जाएगा और ये यहाँ जाएगा वन प्लस कॉस ए का होल स्क्वायर बन जाएगा। तुरंत हम लोग और क्या लिखेंगे, साइन स्क्वायर ए, और इसको खुलवा दो भैया, देखो ए प्लस बी का whole square, one plus cos square A plus two cos A. अच्छा, अब देखिए, मैंने बोला था आपको कॉमन लेना नहीं आएगा ना, तो आप सही बताएं कुछ नहीं कर पाओगे, आपको कॉमन लेना आना चाहिए बेटा। देख बाबू, साइन स्क्वायर कॉस स्क्वायर एक फार्मूला है, वन हो जाता, मैं अभी लिख भी दूंगा, one plus one plus two cos, है ना भैया। ये यहाँ क्या है, साइन ए है ही है, और यहाँ आ जाएगा वन प्लस कॉस ए। देख बाबू, वन और वन टू हो गया, एक स्टेप यहाँ और बढ़ा दे रहे हैं, तो यहाँ टू प्लस टू क्या है, ये कॉस है, cos A upon sine A और वन प्लस कॉस ए। बाबू ध्यान से देखते रहना, हमने क्या किया, एलसीएम लिया, जहां जरूरत पड़ा आइडेंटिटी को खोल दिया, अब यहाँ हमने इसको एडिशन करा दिया, अब मैं यहाँ कॉमन ले ले रहा। आप बताइए इससे ज्यादा क्या पढ़ेंगे हम लोग, इससे ज्यादा क्या पढ़ेंगे, इतना कॉन्सेप्ट समझने के लिए बहुत ज्यादा है। Sine A one plus cos A. अच्छा, आपको पता है ये कट जाएगा, टू अपॉन साइन, बाबू टू अपॉन साइन को हम लोग बोलते हैं टू कोसेक, क्योंकि साइन का उल्टा क्या होता है, टू कोसेक। देख लिया आपका आंसर आ गया, ये आ गया ना। अब इसको मैं काटे देता हूं, इसको मैं, अ, काट देता हूं। जरा फार्मूले की बात हो तो जो मेन मेन फार्मूले हैं उसको लिख लीजिए। ये है sine square A plus cos square A equal to one. अच्छा बाबू एक बात और, अगर यहाँ साइन स्क्वायर को मैं रहने दूँ, अगर मैं साइन स्क्वायर को रहने दूँ तो कॉस स्क्वायर उधर जाके माइनस करेगा, वन माइनस कॉस स्क्वायर ये आ जाएगा, ठीक है ना, इस तरीके से। तो एक तो मेन फार्मूला ये हो गया। दूसरा मेन फार्मूला है सेक स्क्वायर, बाबू ये है sec square minus one equal to tan square, ये मेन फार्मूला हो गया। अब एक ठीक और है क्या, cosec square A minus one equal to cot square. भैया इन्हीं से पूरी मैथवा लग जाएगी, कसम से बता रहे हैं। और इनको तो जनबे करते हैं, साइन ए का उल्टा वन बाई कोसेक ए। अब इस तरीके से कॉस का भी उल्टा लिखवा देते हैं, कॉस ए का उल्टा वन अपॉन सेक ए। अच्छा, तो एक लोग और बने हैं टेन ए के, टेन ए होता है वन बाई कॉट ए। बाबू समझ में आ गया ना? ठीक, इसी का और उल्टा करा दीजिए, आइए इनसे मिल लेते हैं। इन देखो one plus cos one minus cos है ना, तो ये लाना है, तो इससे अच्छा बाबू इनको सॉल्व कर लो। हम आर एच एस को एल एच एस में किसी एक को सॉल्व कर सकते हैं। तो ज़रा मैं ले लेता हूँ cosec A plus cot A. देखना भैया कितना आइडेंटिटी वगैरह जरूरी है, वैल्यू सब्स्टिट्यूट करना आना चाहिए, कॉमन लेना आना चाहिए। बबुआ देख, कोसेक को ना जब साइन का वन बाई कोसेक हो सकता है तो कोसेक का वन बाई साइन नहीं हो सकता क्या? हो सकता है, तो हम लोग लिख देंगे वन बाई साइन ए। अच्छा, अब कॉट को क्या लिखते हैं, cos A by sine A. अच्छा, ये मैं यहाँ लिख भी देता हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है कि टेन ए को लिखते हैं sine A by cos A, cos A, और कॉट को लिखते हैं भैया cos, cos A upon sine A. अरे समझ जाओगे आप। बबुआ देख, हाई डब्बुआ में दोनों कॉमन है तो हम लिख देते हैं साइन ए, है ना, और यहाँ क्या आ जाएगा one plus cos A square, और यहाँ भी लगा देते हैं, यहाँ भी देखो स्क्वायर इनका भी है इनका भी है, तो मैं लिखूंगा वन प्लस कॉस ए का स्क्वायर, मैं यहाँ लिखूंगा साइन स्क्वायर। अच्छा देख बबुआ, हाई देखो साइन स्क्वायर को क्या लिखते हैं, one minus cos square A, तो हम लोग लिखेंगे यहाँ वन प्लस कॉस स्क्वायर मतलब कॉस ए का स्क्वायर, और यहाँ लिखेंगे one minus cos square A. बाबू ठीक है ना। अब इसको हम लोग लिख देंगे, ये दो बार है तो ऐसे लिखिए वन प्लस कॉस ए एक बार में और फिर वन प्लस कॉस एक बार में। अच्छा नीचवा है आ, वन माइनस कॉस स्क्वायर ए। बाबू इसको एक फार्मूला लग जाएगा यहाँ, one minus cos one plus cos, क्योंकि A square minus B square के ये फार्मूला है, तो ये जब एक्सपैंड करेंगे तो ये आ जाएगा। इसको करा देते हैं म्याऊं, और one plus cos one minus cos आ गया, देख लीजिए one plus cos one minus cos, यानी फाइनली हम लोगों को रिजल्ट मिल चुका है वन प्लस कॉस ए और upon one minus cos A. बबुआ एक शॉट में, थोड़ा, अ, वीडियो लंबा हो गया, लेकिन एक शॉट में पूरा trigonometry की औकात मैंने दिखा दी, और मुझे लगता है सबसे बढ़िया कॉन्सेप्ट था। एंजॉय करिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए।